हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दोस्तों, इस साल की अंतिम ekadashi है मोक्षदा एकादशी। सतगुरु PradeepMishra ji द्वारा बताए गए दो उपाय आप मोक्षदा एकादशी के दिन कर सकते हो। इस साल का आखिरी मौका है महादेव जी को प्रसन्न करने का, और आप अपने पितरों को भी प्रसन्न कर सकते हो और उनका आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हो। लेकिन इस बार फिर ekadashi को लेकर कंफ्यूजन की स्थिति है, क्योंकि ekadashi तिथि 22 दिसंबर सुबह आठ बजकर सोलह मिनट पर शुरू होगी और 23 दिसंबर सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट पर समाप्त हो जाएगी। उदय तिथि को मानते हुए व्रत 23 शनिवार दिसंबर को रखा जाएगा, लेकिन उपाय आप दोनों दिन कर सकते हो। वीडियो को शुरू करते हैं, पर उससे पहले जो बंधु मेरे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लें और पास में बने बेल बटन को दबाना भी ना भूलें, ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। पहला उपाय, पितरों की शांति और मुक्ति के लिए करें ये उपाय। पितृ दोष है तो इस उपाय को कर सकते हो। घर में अशांति का माहौल है, घर में खुशियाँ नहीं आ रही, धन की कमी है, पैसा नहीं आ रहा, मंगल कार्य नहीं हो रहे, तो इस उपाय को करें। इस उपाय को करने के लिए चाहिए एक बेलपत्र और थोड़ा सा पंचामृत, दूध, दही, शहद, शक्कर और घी को मिलाकर किसी स्टील के लोटे में पंचामृत तैयार कर ले। इस उपाय को ekadashi के दिन सुबह भी किया जा सकता है और प्रदोष के समय भी कर सकते हो। 22 तारीख को भी कर सकते हो और 23 को भी कर सकते हो। शिवालय पहुंचकर सबसे पहले माता अशोक सुंदरी के स्थान पर बेलपत्री को समर्पित कर दें। डंडी का मुख महादेव जी की तरफ और पत्तियों का मुख जलाधारी, जहां से जल बहकर नीचे जाता है, उस तरफ रखना है। फिर आपने उस पत्ती के ऊपर थोड़ा सा पंचामृत समर्पित कर देना है और बाकी पंचामृत को शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर दें। ऐसा करने के बाद एक लोटा शुद्ध जल शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए समर्पित करें। जैसा के नाम से ही पता चलता है, ये मोक्षदा एकादशी है, इसलिए पितर शांति, पितरों का आशीर्वाद पाने के लिए और घर में सुख समृद्धि के लिए इस उपाय को जरूर करें।
दूसरा उपाय, अगर आप सरकारी नौकरी के लिए <clears throat> प्रयास कर रहे हैं या किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं या इंटरव्यू के लिए इस उपाय को आप कर सकते हो। करना क्या है, एक लोटे में जल भरकर उसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल लें, उसके अंदर डाल दें ग्यारह तुलसी की पत्तियां। चले जाएं राधा कृष्ण जी के मंदिर में। ekadashi के दिन तुलसी की पत्तियां नहीं तोड़नी, अगर नीचे गिरी हुई हैं तो उनको यूज़ कर सकते हो। मंदिर पहुंचकर उस लोटे को भगवान के सामने रख दे, थोड़ी देर वहीं पर बैठकर जो भी मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय जो भी आपको आता है बैठकर जाप करें। उसके बाद उस लोटे को उठाकर मंदिर के आसपास जो भी वृक्ष हो, बेलपत्र और शम्मी को छोड़कर उसको आप उस जल को समर्पित कर दें और पत्तियां भी वहीं डाल दें। ऐसा करने से आपको सफलता मिलेगी। आपने जो भी एग्ज़ाम दिया है उसमें आप सक्सेस होगे और नौकरी में तरक्की मिलेगी। तीसरा उपाय, अगर आपको बुरे बुरे सपने आते हैं, डर लगता है, भय लगता है, सपने में पूर्वज आते हैं, तो करें ये उपाय। आपको लेनी होगी एक रोटी, रोटी के ऊपर थोड़ा सा गुड़, चीनी या शक्कर, कुछ भी मीठा रख ले। रोटी को सोमप, सोमप नाम लेकर गौ माता को खिला देना है। क्या नाम लेना है? सोमप। ऐसा करने से आपके अटके हुए काम पूरे होंगे और सपने आना भी बंद हो जाएंगे। चौथा उपाय गुरुजी ने बताया कि मोक्षदा एकादशी संकट दूर करने वाली होती है। इस उपाय को करने के लिए शिवालय जाएं। सबसे पहले आप शिवलिंग के सामने बैठकर पूजा अर्चना करें, जैसे भी रोज़ करते हो। एक लोटा जल चढ़ाएं और उसके बाद नंदी जी के उठे हुए पाँव के पास, मतलब सीधी तरफ बैठ जाएं और तीन बार स्वधा शब्द का उच्चारण करें। तीन बार स्वधा बोलना है, स्वधा स्वधा स्वधा। इससे पितरों को शांति मिलती है। इस उपाय को केवल मोक्षदा एकादशी के दिन किया जाता है। इस उपाय को घर का कोई भी सदस्य कर सकता है। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।